नमस्कार और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं, जब हम अपनी M3R5 series पढ़ रहे थे तब हमने उसका आखिरी चैप्टर वहाँ पर कंप्लीट नहीं किया था, जिसके लिए काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि सर ये numpy का चैप्टर कंप्लीट करवाइए। तो आज के इस वीडियो के साथ हम ये चैप्टर शुरुआत करने जा रहे हैं। आज के इस लेक्चर में हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारा numpy जो टॉपिक है उसका मतलब क्या होता है, मतलब इसका इस्तेमाल क्यों पड़ा, इसका यूज़ क्यों पड़ा और इसको यूज़ करने से क्या-क्या फ़ायदे थे। उसके बाद हम देखेंगे कि numpy को कैसे हम अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं ताकि आगे भी यूज़ कर पाएँ, और कुछ और बेसिक टूल्स भी आज इस लेक्चर में देखने वाले हैं। कुल मिला के बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है क्योंकि ये इंट्रोडक्शन है और पूरा आधार जो आगे का है वो इसी पे निर्भर करेगा। शुरुआत कर रहे हैं इस लेक्चर की और सबसे पहला सवाल जो हमारे दिमाग में उठता है, what is numpy? Numpy आखिरकार होता क्या है? तो अगर बात करें हम numpy की, तो यहाँ पर देखिए numpy is a Python library used for working with array. Array के साथ काम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता था। It also has function for working in domain of linear algebra, Fourier transform and matrix. मतलब इसे वन डी, टू डी और थ्री डी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता था। इसे कब बनाया गया था, किसके द्वारा बनाया गया था, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। एक चीज़ याद रखिए कि जो हमारा numpy है ये ओपन सोर्स है। सर ओपन सोर्स का क्या मतलब है, ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। ऐसा सॉफ्टवेयर जो फ्रीली आपके लिए अवेलेबल हो, जिसके लिए कोई दाम आपको ना देना पड़े ओनर को, वो हमारा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है। ठीक, इतनी सी चीज़ समझ में आ गई होगी। आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और दूसरा सवाल हमारे दिमाग में आता है कि सर आखिरकार numpy को यूज़ करना ही क्यों, हमारे पास तो पहले से लिस्ट जैसी चीज़ें हैं, लिस्ट हमने पढ़ा था, तो numpy का इस्तेमाल आखिरकार हमको क्यों ज़रूरत पड़ी, मतलब इसकी आवश्यकता ही क्या थी। तो यहाँ पर देखिए, in Python we have list that serve the purpose of arrays but they are slow to process. यही एक लाइन सब कुछ आपको समझा देगी। ऐसा कहा गया है कि आपके पास पहले से लिस्ट थी जो एरे का काम कर देती थी, लेकिन वो क्या थी, स्लो थी, और इसी स्पीड को बढ़ाने के लिए क्या यूज़ किया गया, numpy यूज़ किया गया। समझ में आया? कोई भी पूछे numpy का इस्तेमाल क्यों पड़ा, तो कारण था प्रोसेसिंग। इसकी प्रोसेसिंग तेज़ थी। क्यों थी अभी ये डिस्कस करेंगे, लेकिन तेज़ थी। अब यहाँ पर बोला गया है इसकी स्पीड कितनी तेज़ थी, 50 गुना तेज़ थी बाकी जो हमारी लिस्ट थी उसके अगर कंपैरिजन में देखा जाए तो। और जो आपके एरे ऑब्जेक्ट होते हैं numpy के, वो एनडी एरे कहलाते हैं। बाकी सारी चीज़ें सेम ही हैं कि इसका इस्तेमाल किस काम के लिए होता था, स्पीड को तेज करने के लिए इसका इस्तेमाल होता था। सिंपल सी चीज़ है। इसके बाद जो सवाल हमारे दिमाग में आना चाहिए कि सर ये numpy जो है ये फास्टर कैसा था, इसका कारण था कि जो numpy array में डेटा स्टोर होता था वो एक साथ स्टोर होता था, एक लाइन से स्टोर होता था। मान लीजिए ये मेमोरी है तो इसमें जो डेटा स्टोर होगा वो एक साथ एक के बाद अगले ब्लॉक में स्टोर होता था, जबकि ऐसा लिस्ट में नहीं होता था। यही चीज़ देखिए लिखा है, NumPy arrays are stored at one continuous place in memory अनलाइक लिस्ट, लिस्ट के जैसा नहीं था, वो कंटिन्यूअस प्लेस में स्टोर होता था, जिसके कारण उसे एक्सेस करना, उसमें डेटा को चेंजेस लाना, ये सारी चीज़ें आसान हो जाती थी। समझ में आया? तो कोई पूछे कि सर numpy क्यों तेज होता है, तो इसका आप अब रीज़न बता सकते हैं, क्योंकि उसमें डेटा एक लाइन से कंटिन्यूअस प्लेस पे स्टोर रहता था। आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और अगला सवाल जो हमारा है, किस लैंग्वेज में ये लिखा गया है। देखिए अधिकतर चीज़ें तो हमारी Python में लिखी गई हैं, पर जो numpy का ऐसा हिस्सा था जिसे हम चाहते थे काफ़ी तेज़ रन हो, उसे हमने सी और सी प्लस प्लस में लिखा है। हमने मतलब जिन्होंने बनाया था इसको, उन्होंने सी और सी प्लस प्लस में भी इसे लिखा है। ठीक, अब बात आती है कि numpy को कैसे इंस्टॉल करें। तो numpy को इंस्टॉल करने के लिए आपके कंप्यूटर में पहले Python होना चाहिए और पिप भी पहले इंस्टॉल होना चाहिए। सर Python तो हमने इंस्टॉल किया है, पिप सर हमने नहीं इंस्टॉल किया है। तो देखिए जो Python के लेटेस्ट वर्जन आ रहे हैं या आगे भी जो आएंगे जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो उसमें पिप इंस्टॉल हो जाता है Python इंस्टॉल होने के साथ। हम एक बार अभी चेक भी कर ले रहे हैं पिप इंस्टॉल है हमारे सिस्टम में कि नहीं। देखिए यहाँ पर आपको रन ओपन कर लेना है और उसमें लिखना है सी एम डी, और सी एम डी लिख के जैसे आप इंटर करेंगे आपका कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा और इसमें आपको सिर्फ लिखना है पिप। और जैसे ही आप पिप लिखेंगे, अगर ऐसे कुछ आपको लाइनें दिखने लगे तो इसका मतलब होता है पिप आपके में पहले से इंस्टॉल है। और अगर ये सारी चीज़ें नहीं दिख रही हैं तो पिप आपके में इंस्टॉल नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि अब जो आपके सिस्टम होते हैं उसमें पिप आपका पहले से इंस्टॉल होता है, तो जाहिर सी बात है आपको ये चीज़ दिखेगी। सर पिप की तो बात हो गई, क्या ऐसा भी हो सकता है numpy हमारे सिस्टम में पहले से इंस्टॉल हो? आइए चेक कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको लिखना है, यहाँ पर हम टाइप करेंगे पिप लिस्ट। क्या चीज़ टाइप करनी है? पिप लिस्ट, और इंटर कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको क्या चीज़ दिख रही है। देखिए मैं मार्क कर रहा हूँ, पिप आपका कौन सा वर्जन है ये दिख रहा है और सेटअप टूल्स आपका कौन सा वर्जन है ये दिख रहा है। अगर numpy आपके में इंस्टॉल होता तो यहाँ पर numpy का भी वर्जन दिखता। सर अच्छा numpy मतलब इसका है कि इंस्टॉल नहीं है, नहीं है, दिख ही नहीं रहा है तो नहीं है। तो कैसे हम इंस्टॉल करेंगे? चलिए इंस्टॉल करने के लिए हमें क्या लिखना है, हमको लिखना है पिप इंस्टॉल numpy और इंटर कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप इंटर करेंगे ये हमारी प्रोसेस शुरू हो जाएगी। लेकिन ध्यान देना है कि आपके में नेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। अगर आपका सिस्टम नेट से नहीं कनेक्ट होगा तो ये चीज़ इंस्टॉल नहीं होगी। यहाँ पर देखिए हमारा पिप जो है इंस्टॉल हो रहा है। थोड़ा सा मैं वीडियो फॉरवर्ड कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर हमारा पिप इंस्टॉल हो चुका है। अब हमको क्या करना है, चलिए फिर से हम चेक करते हैं क्या पिप इंस्टॉल हो गया है। तो हम फिर से यहाँ पर टाइप करते हैं पिप लिस्ट। पहले देखिए क्या आया था और अब क्या आया है, इसमें अंतर देख लीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे तो जैसे पहले पिप और उसका वर्जन दिख रहा था, ये तो अभी भी दिख रहा है।
सेटअप टूल और उसका वर्जन दिख रहा था, ये भी दिख रहा है, लेकिन एकदम ऊपर देखिए तो आपको numpy और उसका वर्जन दिख रहा है। ये चीज़ पहले नहीं दिख रही थी जब तक हमने numpy को इंस्टॉल नहीं किया था, लेकिन अब क्योंकि हमने numpy को इंस्टॉल कर लिया है तो पिप लिस्ट लिखने पे यहाँ पे दिखेगा। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं क्या numpy आपके में इंस्टॉल हुआ है या नहीं। तो ये तो हो गई इंस्टॉलेशन की बात। आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके बाद बात आती है इंपोर्ट numpy की। इंपोर्ट numpy करने के लिए आपको सिंपल सा लाइन लिखना है। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल में इंपोर्ट numpy, उसके बाद ए डबल आर, ये आप कोई और भी नाम ले सकते हैं, numpy dot array, और सिंपल सा आपने एरे में वैल्यू डाल दी और एरे को प्रिंट करा लिया। चलिए इसको एक बार हम खुद से रन करा कर देखते हैं कि रन होता है कि नहीं। तो देखिए सेम प्रोग्राम हमने लिख लिया है, अब इसको रन कराते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा जो प्रोग्राम है रन होके आउटपुट 1 2 3 4 5 दे रहा है। इसे आप चाहें तो सिंपल जैसे लिस्ट का कोई एलिमेंट एक्सेस करना होता था तो एक्सेस कैसे करते थे, यहाँ पर सेम उसी तरीके से आप मान लीजिए मैं लिख देता हूँ कि दूसरा एलिमेंट प्रिंट हो जाए। दूसरा एलिमेंट मतलब ए डबल आर टू, यहाँ पर क्या प्रिंट होना चाहिए, देखिए ये जो 1 है इसका इंडेक्स 0 है, ये जो 2 है इसका इंडेक्स 1 है, और ये जो 3 है इसका इंडेक्स 2 है। तो अगर मैं ए डबल आर टू लिखूँगा तो ये वाले स्पेस को मैं प्रिंट करा रहा हूँ, मतलब हमारा आउटपुट 3 आना चाहिए। चलिए रन करा कर देखते हैं आउटपुट क्या आ रहा है। तो इसको मैंने रन कराया और यहाँ पर देखिए आउटपुट 3 हमारा आ रहा है। समझ में आया? इस तरीके से हम इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए बात है numpy को कैसे आप np से रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, आपको लिखना है इंपोर्ट numpy as np। इसके बाद जहाँ जहाँ आप numpy लिख रहे थे वहाँ वहाँ आप np लिखकर भी काम कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि एग्जाम्पल लिया गया है और जहाँ पर हमने पहले numpy लिखा था वहाँ पर np भी लिखकर काम किया। ये बहुत बेसिक चीज़ है, इसको लिखेंगे तो रन ही रन हो जाना है, इसमें कुछ समझाने जैसा नहीं है। और अगर आपको numpy का वर्जन चेक करना हो तो यहाँ पर मैंने दिखा दिया है किस तरीके से आप इसका वर्जन चेक कर सकते हैं। तो ये कुछ देखिए बेसिक चीज़ थी जो पता ही होनी चाहिए। बहुत लोग numpy install नहीं करते हैं और सीधे कह देते हैं सर हम numpy का प्रोग्राम रन नहीं करा पा रहे हैं, ये चीज़ नहीं करा पा रहे हैं। तो पहले उसे इंस्टॉल करना तो सीख लीजिए। तो यही बात यहाँ पर समझाई गई है। और जैसा कि आप जानते हैं ये चैनल पूरी तरीके से फ्री है, डिस्क्रिप्शन में आपको इस चैप्टर की भी नोट्स आपको मिल ही जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जितने भी कंटेंट हम दे रहे हैं सब कुछ मुफ्त है। तो अगर आप हमको कुछ सहयोग करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको हमारा क्यू आर कोड और बैंक डिटेल्स दिख रही होंगी, आप जो चाहें हमें सहयोग कर सकते हैं। ये कोई बाध्यता नहीं है, मैं फिर से बता रहा हूँ, आप कुछ भी चाहें तो हमें सहयोग कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।